नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका electrical की एक और प्रैक्टिकल वीडियो में। दोस्तों aajke video me hum जानने वाले हैं पावर बोर्ड के कनेक्शन। तो ये हमारा पावर बोर्ड है जिसमें हमने चार स्विच को यूज़ किया है और चार सॉकेट को यूज़ किया है और इसके हम कनेक्शन करने वाले हैं। तो एक स्विच से हमें एक सॉकेट है उसको चलाना है, उसको ऑन करना है। तो आज हम इसके कनेक्शन को देखने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर ये हमारा बोर्ड है और सबसे पहले हम कनेक्शन के लिए क्या करेंगे, एक वायर लेंगे और उससे जो हमारी सॉकेट हैं, जितनी भी सॉकेट हैं सभी चारों सॉकेट में हमें न्यूट्रल पॉइंट का कनेक्शन करना है। तो हमने एक वायर लिया और उसको इस प्रकार से आपको कनेक्ट कर लेना है और कनेक्ट करने के बाद फिर आपको ये वायर है उसको काटना नहीं है, उसको आपको इस प्रकार से इंसुलेशन को निकालना है। इस प्रकार से आप इंसुलेशन को जब निकाल लेंगे तो वायर को कट भी नहीं लगाना पड़ेगा और इस प्रकार से आप इसको मोड़ के जो दूसरा हमारा सॉकेट है उसका जो न्यूट्रल पॉइंट है, जहाँ पर न्यूट्रल पॉइंट कनेक्ट होना है वहाँ पर हम इसको टाइट कर देंगे। तो इससे क्या होता है, कट ना लगाने से जो हमारा लोड होता है इसमें, क्योंकि ये पावर बोर्ड है, लोड ज़्यादा हो सकता है। तो अगर हम कट लगाते हैं तो कोई सा वायर अगर लूज़ रह जाता है, हम दोनों को एक साथ कनेक्ट करते हैं तो कोई लूज़ होता है तो लोड होने के कारण वो जल सकता है, जो हमारी सॉकेट है वो भी जला देगा वो। इसीलिए हम क्या करते हैं, इसको कट नहीं लगाएंगे वायर को, इस प्रकार से इसका इंसुलेशन को निकालेंगे और उसको डबल करके, डबल हो जाएगा तो टाइट भी अच्छे से हो जाएगा हमारा जो कनेक्टर है उसमें। तो ये हमारा हीट भी नहीं होगा, लूज़ कनेक्शन भी नहीं होगा इसमें। तो इस प्रकार से देखिए, इस प्रकार से आपको खोल लेना होगा इसको और इस प्रकार से आपको यहाँ पर कस देना होगा, अच्छे टाइट कर देना होगा, बिल्कुल भी लूज़ ना रहे। और इस प्रकार से हमने ये जो न्यूट्रल पॉइंट के कनेक्शन है वो कंप्लीट कर लिए हैं चारों सॉकेट में। अब हमें क्या करना होगा, एक एक सॉकेट को एक एक स्विच से हमें ऑपरेट करना, ऑन करने के लिए यहाँ पर फेस को देना होगा स्विच के द्वारा। तो देखिए यहाँ पर हमने एक वायर को कनेक्ट किया है और इसको स्विच में कनेक्ट करना है। तो वायर को थोड़ा एक्स्ट्रा छीलेंगे और उसको डबल कर लेंगे वायर को। इस प्रकार से हमने डबल किया, जिससे हमारा सॉक जो स्विच है उसमें भी वायर है वो अच्छे से टाइट हो जाए, वहाँ पर भी लूज़ कनेक्शन नहीं रहे। अगर हम सिंगल करेंगे तो हो सकता है लूज़ कनेक्शन भी रह जाए उसमें। अगर हमारा जो, अगर ज़ोर से भी कस देते हैं तो वायर है वो कुछ टूट जाते हैं और अगर वायर थोड़ा हमारा हिलेगा डुलेगा तो उससे वहाँ पर लूज़ कनेक्शन हो जाएगा। तो इससे हमारा वहाँ पर भी जो स्विच है उसको भी जला सकता है। तो आपको लूज़ कनेक्शन बिल्कुल भी नहीं रहने देना है। तो इसी प्रकार से आपको चारों सॉकेट है, चारों सॉकेट में एक एक स्विच से सप्लाई को देना है, फेस सप्लाई को देना है। तो देखिए हम कैसे कर रहे हैं, एक वायर को वायर को हम थोड़ा एक्स्ट्रा छीलते हैं और एक्स्ट्रा छीलने के बाद हम उसको क्या करते हैं, डबल कर लेते हैं वायर को, जिससे क्या है वो वायर मोटा हो जाता है और जो हमारे कनेक्टर लगा हुआ है स्विच में या सॉकेट में उससे वो अच्छे से कनेक्ट हो जाता है। तो हमें कोशिश यही करनी है कि कोई भी हमारा लूज़ ना रहे। देखना इस प्रकार से हमने डबल कर लिया है वायर को और इस प्रकार से सॉकेट के स्क्रू को खोलेंगे और उसको वहीं पर प्रेस करके अच्छे से टाइट कर देंगे, फुली टाइट। देखना इस प्रकार से हमने काटा वायर को, इस प्रकार से थोड़ा एक्स्ट्रा छीलते हैं, इस प्रकार से छील लेंगे और यहाँ पर हमने घुमा के इसको डबल कर लिया है। देखना डबल किया है और डबल कर लेने के बाद हम इसको अच्छे से टाइट कर देंगे।
तो इस प्रकार से हम इसको टाइट करते हैं। तो क्या है, electrical में कोई भी हमारा कनेक्शन हो उसको लूज़ नहीं रहना चाहिए। अगर वो लूज़ कनेक्शन होगा तो वहाँ पर जिस जगह कनेक्ट होगा उस जगह को भी वो जला देगा, ख़राब कर देगा। अगर हमारा कोई भी इक्विपमेंट भी लगा हुआ है तो उसको भी वो ख़राब कर सकता है। और हो सकता है कहीं पर कोई ज्वलनशील पदार्थ है, वहाँ पर आग भी लग सकती है इसके शॉर्ट सर्किट के कारण। तो आपको कभी भी electrical में ये गलती नहीं करनी है कि आपका कोई भी लूज़ कनेक्शन रहे वहाँ पर। तो इस प्रकार से आपको वहाँ पर अच्छे से टाइट करना है, बिल्कुल भी लूज़ कनेक्शन नहीं रहने देना है। तो देखिए इस प्रकार से हमने चारों सॉकेट को फेस से सप्लाई दे दी है हमारे। अब यहाँ पर हमारे पास जहाँ पर हम काम कर रहे हैं वहाँ पर अर्थिंग नहीं है, तो हम इसके अर्थिंग को कनेक्शन नहीं कर रहे हैं। अगर आपके यहाँ जहाँ भी करेंगे वहाँ पर अर्थिंग होगी तो ये सॉकेट में जो ऊपर वाला कनेक्टर होता है मोटा वाला, उस पर आपको अर्थिंग इस पर से कनेक्ट कर लेनी है, जैसे न्यूट्रल में की है हमने, और उसको अर्थिंग में एक जगह कहीं पर भी आप कनेक्ट कर देंगे। तो इस प्रकार से अर्थिंग कनेक्ट हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर अर्थिंग नहीं है तो हम यहाँ पर अर्थिंग को यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो इसके बाद आपको क्या करना है, जो हमारा स्विच है उसको भी हमें फेस सप्लाई देनी है। तो आपको फेस सप्लाई देने के लिए क्या करेंगे, इस प्रकार से जो कॉपर के वायर होते हैं, सिंगल वायर होते हैं, तो वो यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ये वाला जो है हमारा पावर बोर्ड का कनेक्शन है, तो हम क्या करेंगे, एक सिंगल वायर नहीं लगाएंगे इसमें, उसको डबल कर लेंगे, क्योंकि वायर पतला है तो लोड अच्छे से वो कैरी कर ले, इसलिए हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर डबल वायर को डाल रहे हैं सॉकेट जो स्विच है उसके दूसरे टर्मिनल पर, दूसरे कनेक्टर पर। तो इससे हमने देखो सभी एक साइड पर लगा दिए, सभी स्क्रू को खोल लिया है और इस प्रकार से ये वायर हैं उनको कनेक्ट कर दिया है, इसके अंदर डाल दिया है और इसको अब हम अच्छे टाइट कर देंगे, फिक्स कर देंगे। तो इससे टाइट बिल्कुल ही अच्छे से करना है, बिल्कुल भी लूज़ ये भी नहीं रहने देना है, नहीं तो हमारी ये सॉकेट है वो भी, जो स्विच है वो भी ख़राब हो जाएंगे। तो आप इसको इस प्रकार से फिक्स बराबर काट लेंगे, कहीं पर ज़्यादा वायर भी ना निकला रहे, और इस प्रकार से आप टाइट कर सकते हैं। फिर जब भी हम मेन सप्लाई के कनेक्शन देंगे तो इसमें हम फेस कनेक्ट कर देंगे और यहाँ पर किसी भी जगह पर देखिए, यहाँ पर हम न्यूट्रल पॉइंट जो आएगा हमारा मेन का, वो इन जगह पर किसी एक जगह पर हम इसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो आपको इस प्रकार से इसके कनेक्शन कर लेना है। तो अभी हमने इसके कनेक्शन बताया है, तो इस बोर्ड को हमें एक दीवार पर इंस्टॉल करना है, तो वो भी हम आपको practically बताएंगे कि आपको किस प्रकार से इसको इंस्टॉल करना है। और अगर आप इसी प्रकार की आगे भी वीडियो देखते रहना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम इस चैनल पर इस प्रकार की वीडियो लाते रहते हैं जो आपको काम आ सकती है।